तो गाइस आगर आप चाहते हैं आप अपने MIUI 10 के डिवाइस को और अच्छी तरीके से कास्टोमाइज कारना और और उच्छी तरीके से उसे हैंडसम लुक प्रोवाइज कारना तो इस वीडियो को आखे तक जरूर देखना है क्यूंकि मैं इस वीडियो में आपसे बात करने करने वाला हूँ MIUI 10 के लिए एंदर शाओ में डिवाइस के लिए ऐसे एक लॉंचर जिसे ट्राइ करके आप अपने शाओ में डिवाइस के जो लुक एंड फीर हैं जो कस्टोमाइजेशन है उसे और एक लेविल तक जरूर से कस्टोमाइज एंड जरूर से इंक्रीस कर सकत हैं सो देखते रहें इस वीडियो को तो यार सबसे पहले तो मैं इस लॉंचर का लिंक में डिस्क्रिप्टन पर प्रोवाइट कर दूंगा आप जाहें तो आज से जाके इस लॉंचर को काफी आराम से डाउनलोड कर सकते हैं और काफी आसानी से डाउनलोड हो जाने के को होता है उसका जो आइकन मिलता है वह मुझे अ childcare अचा लगता है उसका यहां पर इसका ऽो होम सक्रेन देख सकते हैं काफी अच्छा और काफी मिनिमल से आपको मिल जाता है जैसी कुछ कुछ यहां पर काफी अचा और Literat акosate यहां पर स्कार करें तो यहां पर आपको मिल जाता है यहाँ आपको का यह पर चीला लू प्रोवाइट करता है देखने में और काफी अचय थीम के साथ में एक ऑफिशियल डीपॉल्ट आपको यहाँ पर एक बूस्ट मिल जाता है जिसे अपने फोन को बूस्ट कर सकते ही सो यहाँ पर इसका जो weather का logo मिल जाता है या weather का विजिट जो भी आप कह सकते है इसका जो मिलता है वो काफी अच्छा लगता है देखने में पूरे पूरे Samsung Note 9 के तरह look and feel प्रोवाइट कर देता है सो यहाँ पर मिल जाता है Hidden Apps का feature आप चाहें तो यहाँ पर से कोई वी app को height कर सकते है default and then यहाँ पर से switch मिल जाता है जेश्चर मिल जाता है डेटा काट्रोल मिल जाता है app manager मिल जाता है and then desktop lock मिल जाता है काफी आचा features इस में है और यहाँ पर 3D wallpaper का भी feature आपको इसमें देखने क को मिल जाता है इस लांचर के तो मुझे परसोनली काफी जादा फेब्रीट और काफी जादा पसंद आई आपको यह लांचर कैसा लागा मुझे कमेंट में प्लीज मुझे जरूर बताना सवागर आपको वीडियो आचा लगा तो प्लीज हिट लाइक बटन सवागर अपने मे